Hello friends, welcome back my new blog. I hope friends कि आप लोग जहाँ भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी एकदम अच्छी हूँ फ्रेंड्स। फिर से आ गई प्यारा सा नया सा ब्लॉग लेके। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। आज मैं कोई ब्लॉग नहीं लेके आई हूँ। दरअसल शाम को गई थी टेरेस पे और मतलब कि वहाँ सारा सारे पौधों में जो है फर्टिलाइज़र डालना था, तो फर्टिलाइज़र वर्टिलाइज़र डाल के मैं आई तो उस टाइम बज गए थे सात और शाम के सात बज गए थे गाइस। तो भगवान का दिया बत्ती हो गया है और सबका चाय नाश्ता शाम वाला तो करा के ही टेरेस पे जाती हूँ। तो ये सब काम शाम वाला सारा हो गया है। तो आज ना <laughs> प्रियम का जो है खाने का मन था पनीर, क्योंकि उसको पनीर बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं तो पनीर की बहुत सारी रेसिपी शेयर की हूँ आप लोगों के साथ, मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो आज चल रही हूँ मसाला पनीर बनाने, तो सोची कि चलो उसी की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं और चलते हैं किचन में। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल, मेरे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर जो भी नए फ्रेंड्स आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचे और आप हमारा वीडियो ब्लॉग देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और किचन में चलते हैं, आप लोगों के साथ मिलती हूँ।
तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ जो है मैं बनाना स्टार्ट कर दी हूँ। उसके लिए कुछ इंग्रेडिएंट्स हम लिए हैं, जिसके लिए हमें लेना है चार टमाटर, चार प्याज और कुछ लहसुन की कलियाँ मैं छील के ले ली हूँ और अदरक दो इंच का दो अदरक का दो इंच टुकड़ा और यहाँ तीन से चार हरी मिर्च ले ली हूँ। आप जिस हिसाब से तीखा खाना कम ज़्यादा पसंद करते हो उस हिसाब से हरी मिर्च ले लीजिएगा। तो चलिए इस सबको पहले मैं ग्राइंड कर लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। तो यहाँ देखिए जो है मैं लहसुन, प्याज और अदरक और हरी मिर्च को मैंने कट करके इसमें जार में ले लिया है। अब इसको ग्राइंड कर लेती हूँ। तो यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ जो है मेरा ग्राइंड हो चुका है, लहसुन प्याज का पेस्ट बन चुका है और अदरक का। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो बनाने के लिए हम डाल रख लिए हैं कढ़ाई और कढ़ाई में जो है मस्टर्ड ऑयल मैं इसमें डाल दी हूँ। जब भी मैं सब्ज़ी, कोई भी सब्ज़ी बनाती हूँ तो मस्टर्ड ऑयल में ही बनाती हूँ, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल में जो है टेस्ट उसका बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो यहाँ देखिए मैं कुछ खड़े मसाले, जिसमें मैं तेज़पत्ता, हरी इलायची और काली मिर्च और जो है जीरा एक चम्मच और लौंग तीन से चार इसमें मैं डाल दी हूँ। और आप चाहें तो दालचीनी भी ऐड करें। तो इन सब खड़े मसालों से ना इसका फ्लेवर जो है सब्ज़ी का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाता है फ्रेंड्स। तो यहाँ देखिए जो है मैं इन सबको थोड़ा सा ब्राउन होने तक पका लेती हूँ। फिर इसमें जो है मैं क्या करूँगी कि जो हमारा जो है पेस्ट बन के तैयार है प्याज और लहसुन अदरक का, तो इन सबको मैं डाल के इसमें हल्का ब्राउन होने तक भून लूँगी गाइस। आप जो भी कुक ऑयल जो भी आप यूज करते हो आप उसमें बना सकते हैं, बट मैं ज़्यादातर मस्टर्ड ऑयल ही यूज करती हूँ सब्जियों के लिए। तो फिर सब्जियाँ जो है मस्टर्ड ऑयल में ज़्यादा टेस्टी होता है, तो मैं उसी में बनाती हूँ। तो आप कोई भी कुक ऑयल यूज कर लीजिए जो भी आपको पसंद हो। तो चलिए इन सबको मैं भून लेती हूँ। तो यहाँ देखिए जो है हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है, बहुत ज़्यादा इसको लाल नहीं करना है, एकदम हल्का गोल्डन इसको अच्छे से धीमी आंच में पकाना है। तो मैंने इसको अच्छे से पका लिया है, हमारा प्याज पक चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी कुछ मसाले। तो यहाँ देखिए मैं दो चम्मच मैं इसमें सब्जी मसाला ले ली हूँ। इसमें जो है धनिया है और खा सारे खड़े मसाले को मैं पीस के इसमें रख ली हूँ, मतलब होममेड ये मसाला है दोस्तों। तो और देखिए इसमें मैं डाल दी हूँ। और इसमें मैं paneer masala नहीं डालती हूँ। जब भी मैं पनीर बनाती हूँ तो घर में ज़्यादातर जो भी चीज़ें रहती हैं मैं उसी से बनाने की कोशिश करती हूँ। paneer masala मैं एक्स्ट्रा नहीं मंगाती हूँ, खड़े मसाले जब डाल देती हूँ ना तो paneer masala का जो है टेस्ट उसमें आ जाता है, तो मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ देखिए मसालों के साथ मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून हल्दी पाउडर। और फिर इसके बाद मैं देखिए क्या डालती हूँ। और हाँ दोस्तों, पनीर तो मैं बहुत अक्सर ही बनाती रहती हूँ घर में, क्योंकि हमारे बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन मैं इसकी रेसिपी नहीं शेयर कर पाती हूँ। यहाँ देखिए मैं इसी के साथ डाल रही हूँ half teaspoon red chilli powder, Kashmiri लाल मिर्च, और इससे जो है इसका रंग अच्छा आएगा। तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको मतलब पका लेती हूँ, क्योंकि पानी डालने से ही मसाला जो है हमारा पकेगा अच्छे से, नहीं तो ये जल जाएगा मसाला अगर आप पानी नहीं डालेंगे तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो चलिए इसको मैं थोड़ा सा भून लेती हूँ, फिर आप लोगों से मिलती हूँ। तो मैं पनीर की रेसिपी तो बहुत सारे शेयर की हूँ, बट इस वाले का नहीं शेयर की थी। और काफ़ी मतलब जो हमारे हाथ का खाया खाए हैं ना तो उन लोगों को बहुत अच्छा भी लगता है। तो कई बार वो लोग बोले भी कि आप शेयर करिए, तो मैं सोची चलो शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ देखिए जो है ये पनीर की रेसिपी आप लोग प्लीज़ एंड तक देखिएगा, तभी पता चलेगा कि मैं आगे क्या ट्रिक अपनाई हूँ, जो कुछ जिससे जो है इसका अलग फ्लेवर आता है। तो यहाँ देखिए हमारा मसाला जो है भून चुका है, तेल छोड़ दिया है मसाले को। तो चलिए अब मैं इसमें, अब इस स्टेप में मैं डालूँगी इसमें जो हमारा टमाटर का जो प्यूरी बन के रेडी है उसको मैं इसमें डालूँगी। तो यहाँ देखिए गाइस, यहाँ देखिए जो है मेरा पर, जो टमाटर तीन चार मैं टमाटर बहुत मीडियम साइज़ के थे तो वहाँ मैं प्यूरी बना ली हूँ। तो इसमें मैं डाल दे रही हूँ। आपके पास अगर बहुत बड़ा टमाटर है तो दो ही तीन डालिए। यहाँ मैं चार से पाँच लोगों के लिए सब्ज़ी बना रही हूँ। आप जितने लोगों के लिए सब्ज़ी बना रहे हैं उस हिसाब से आप अपना मतलब कि मसाला तैयार कर सकते हैं। इसका ग्रेवी के लिए प्याज टमाटर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैं ज़्यादा लोगों के लिए नहीं, सिर्फ चार पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ जो है मैं इसको क्या करूँगी, कि इसको एक बार अच्छे से पहले एक से दो मिनट तक चलाते हुए भूनूँगी। उसके बाद फिर मैं इसमें कुछ एक ख़ास चीज़ डालूँगी जिससे जो है इसका फ्लेवर, इसका रंग एकदम अलग हो जाता है। वो है सीक्रेट मेरा, जो मैं जल्दी किसी को नहीं बताई हूँ और वही चीज़ लोग पूछते भी हैं। तो यहाँ देखिए मैं, आप सभी जानते हैं कि जब भी पनीर की ग्रेवी बनानी होती है तो ज़्यादातर लोग जैसे कुछ न कुछ डालते हैं। तो यहाँ मैं कुछ भी नहीं एक्स्ट्रा यूज़ करती हूँ। यहाँ जो है मैं, जो हमारा घर का जो फ्रेश मलाई होता है, मैं वही डालती हूँ एक से ले, एक से डेढ़ चम्मच। इसमें मैं फ्रेश मलाई डाल देती हूँ। बहुत लोग क्रीम यूज़ करते हैं या फिर दही यूज़ करते हैं, लेकिन एक बार ये आप फ्रेश मलाई डाल के देखिए आपके पनीर की सब्ज़ी का कलर और ग्रेवी और टेस्ट एकदम डिफरेंट हो जाएगा फ्रेंड्स। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा मेरे कहने पे और उसके बाद आप लोग बताइएगा कि मैं सही बोल रही हूँ कि नहीं। इसका कलर और ग्रेवी और इसका टेस्ट सब एकदम डिफरेंट हो जाएगा, एकदम अलग, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में जो भी टेस्ट रेस्टोरेंट के सब्ज़ी में आता है एकदम सेम वही टेस्ट इसमें आएगा। तो इसको देखिए मैं चलाते हुए मीडियम फ्लेम में, आप तेज़ आँच में मत करिएगा नहीं तो ये फट जाएगा। मलाई जो है टमाटर के साथ पड़ा है तो, और टमाटर को एक से दो मिनट तक, पहले दो तीन मिनट तक भूनने के बाद ही मलाई को डालिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो जो है ये हमारा मस, टमाटर के साथ मलाई पड़ने पे फट जाएगा और इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो जब हमारा टमाटर और मसाला जब भून जाए तभी आप मलाई डालिएगा दोस्तों। तो यहाँ देखिए मैं इसको तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम में इसको ढक के पकाऊंगी, अच्छे से मैं एक बार मिक्स कर दी हूँ। तो चलिए इसको तीन से चार मिनट तक आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। उसके बाद यहाँ देखिए तीन से चार मिनट हो गया है मेरा और आप देख सकते हैं हमारे ग्रेवी का कलर कितना अच्छा आया है। तो यहाँ देखिए मैं एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। फिर इसमें बाद में डालूँगी पानी, जो उस हिसाब से मुझे ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप मतलब जितना आप इसको गाढ़ा पतला चाहिए उस हिसाब से आप अपने मतलब सब्ज़ी में पानी को ऐड कर लीजिए। तो यहाँ मैं एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मेरे बच्चों को ना तो बहुत ज़्यादा पतली ग्रेवी वाली सब्ज़ी पसंद है, ना तो बहुत एकदम जैसे सूखी सूखी सी सब्ज़ी रहती है, ना तो वही पसंद है। आपको मैं दिखाऊंगी अभी आगे कि किस टाइप का सब्ज़ी हमारे बच्चों को पसंद है। तो यहाँ देखिए मैं पहले इसको मैं पानी इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। अब इसमें डालूँगी लास्ट में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक वन एंड हाफ़ टी स्पून। ये मेरा स्पून जो है छोटा है इसलिए वन एंड हाफ़ टी स्पून डालती हूँ, अगर बड़ा है तो वन टीस्पून ही डालेंगे। तो यहाँ देखिए मैं एक बार एक बार मिक्स कर मिक्स करके इसको और इसको मैं तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम में इसकी ग्रेवी को ढक के पकाऊंगी। उसके बाद फिर इसमें पनीर को ऐड करूँगी।
तो चलिए तीन से चार मिनट तक ढक के पका लेती हूँ, फिर आप लोगों से मिलती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो पनीर को जैसे पहले तो लोग फ्राई भी करते हैं ना तो पनीर हमारे यहाँ फ्राई नहीं होता है क्योंकि हमारे यहाँ ऑयली चीज़ सबको बहुत पसंद नहीं है और उसका टेस्ट भी सबको बहुत अच्छा नहीं लगता है। जो कच्चा पनीर डालते हैं हम ना तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ देखिए, तीन से चार मिनट, लगभग चार पाँच मिनट हो गया है मीडियम फ्लेम में मुझे पकाते हुए। यहाँ पाँच मिनट के बाद मैं इसको खोल के आपको दिखा रही हूँ और इसकी ग्रेवी आप देख सकते हैं, आपको देख के ही अनुमान लग गया होगा कि कितनी अच्छी ग्रेवी बन के तैयार है। तो अब इस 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 स्टेप में मैं डालूँगी कटे हुए पनीर। आप इसको चाहें तो फ्राई करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही कच्चा, हमारे यहाँ पनीर सबको पसंद है तो मैं ऐसे ही डालती हूँ। और आप देख सकते हैं हमारा मसाला पनीर एकदम बन के रेडी है, जो कि हमारे बच्चों को, हमारे हस्बैंड को बहुत ही ज़्यादा पसंद है और सब बड़े मन से खाते हैं। तो चलिए दोस्तों, जो है अब हमारा पनीर बन के रेडी है। तो अब इसको आप चावल या रोटी के साथ सर्व करिए और देखिए कितना लाजवाब कलर आया है इसका, और खाने में ही उतना ही लाजवाब बन के रेडी है। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स कि आज का ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आया होगा। और हाँ, मैं एक चीज़ तो बताना भूल ही गई, अब इस स्टेप इस स्टेप में मैं डालूँगी इसको जो है हरे धनिए से मैं गार्निश करूँगी, जिससे इस देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगे दोस्तों। तो चलिए मैं इसको हरे धनिए से गार्निश कर लेती हूँ। अब देखिए देखने में और भी ज़्यादा अच्छा और इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स कि आज का ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आया हो तो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलिए। और प्लीज़ आप लोग अपने फ्रेंड्स में, अपने फैमिली में ये रेसिपी हमारी शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ किसी प्यारे से नए से वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, जय Shri Ram friends, Radhe Radhe. Thanks for watching my video, bye bye, see you, take care. इसको आप चावल या रोटी के साथ या नान रोटी के साथ सर्व करिए। Bye bye.